हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल इन्वेस्ट फॉरएवर में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। देखिए, आज हम बात करने वाले हैं एक स्टॉक से रिलेटेड जिसका नाम है ADF FOODS लिमिटेड। बहुत पहले इससे बातें करी थी, ओके, उसके बाद ये शेयर ने एक अच्छी खासी जंप भी दिखाई थी और फिर एक साल से अगर हम देखें तो ये शेयर लगातार गिरावट में था, बट अब एक ऐसी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर नजर आती है और एज वेल एज अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पर इस प्राइस पे ये शेयर यहाँ से ऊपर जाने की पूरी काबिलियत रखता है, क्यों रखता है उससे रिलेटेड भी जानकारी लेंगे और यहाँ पर बात करेंगे इस के business model और बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। तो ADF FOODS करता क्या है, सबसे पहले हम वो जान लेते हैं। ADF FOODS एक is engage in the business of manufacturing and selling of food product like pickles, chutney, ready to eat item, pasta, sauce, okay, ready to paste and sauces, frozen foods and spices. तो काफी सारे सेगमेंट में ये पर्टिकुलर कंपनी यहाँ पर डील करती हुई नजर आती है। FMCG से रिलेटेड कंपनी है और प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके पास लगभग 400 प्लस इनके पास प्रोडक्ट्स है, जिसमें frozen snacks, bread and vegetables और रेडी टू ईट फूड्स है, मील है, अकम्पनीमेंट्स है। तो यहाँ पर काफी सारी चीजें यहाँ पर दिखाई देगी, मिल्क ड्रिंक भी है। ब्रांड पोर्टफोलियो की बात करें तो कंपनी के पास अगर हम देखें तो आठ यहाँ पर ब्रांड ब्रांड्स नेम है, जिसमें Ashoka, Camel, True India, Aeroplane, Nets, PGS organic, PGS Organics and ADF Souls and Khansama, ये कुछ ब्रांड है इस पर्टिकुलर कंपनी के। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो न्यू प्रोडक्ट लॉन्चेस, यहाँ पर इन्होंने कुछ प्रोडक्ट्स भी यहाँ पर लॉन्च किए अशोका ब्रांड के नाम से। और अगर यहाँ पर देखा जाए तो कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर आ, काम करती हुई नजर आती है। और यहाँ पर इंडिया में ही बात करें डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की तो अच्छा खासा यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, जिसमें ये 55 कंट्रीज में काम करती हुई नजर आती है और 180 प्लस डिस्ट्रीब्यूटर्स है, दो वेयर हाउस भी और नौ कंट्री में इनका नौ कंट्री मैनेजर्स भी इन्होंने यहाँ पर रख रखे हैं। तो कंपनी इंडिया में ही नहीं बाहर के देशों में देशों में भी काम करती हुई दिखाई देती है। इंटरनेशनल इनके ऑपरेशंस होते हुए दिखाई देते हैं। जहाँ पर हम बात करें वेयर हाउस की तो न्यू जर्सी यूएस में भी है, which serves as a distribution center to the company to ensure uninterrupted product supply. Additionally, it took on lease a second warehouse in Georgia. Georgia में, यूएस में ही जॉर्जिया पड़ता है, उधर इन्होंने एक और वेयर हाउस यहाँ पर लिया है जो कि अच्छा खासा यहाँ पर स्क्वायर फुट का थर्टी थ्री थाउजेंड स्क्वायर फुट्स का यहाँ पर दिखाई देता है। और अच्छा खासा वन लाख स्क्वायर फीट का यहाँ पर इनके पास क्या हो गया, एक लीज लीज होल्ड एरिया इन्होंने ले रखा है कंबाइन मिला के। सब्सिडरीज की बात करें, कंपनी ने के पास यहाँ establish step down subsidiary name वाइब्रेंट फूड्स न्यू जर्सी। तो यहाँ पर जो उनके कुछ फूड्स होंगे वहाँ पर उनकी सब्सिडरीज है। तो कंपनी अच्छा खासा यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। और बीच में आपने एक न्यूज़ भी सुन, सुन, सुनी होगी और वो न्यूज़ क्या है उससे रिलेटेड बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो पतंजलि फूड है, ओके, वो अपने प्रोडक्ट्स बाहर की कंट्रीज में लॉन्च करना चाहता था। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ADF FOODS यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन राइट्स यहाँ पर लेते हुए नजर आया है किसके, पतंजलि फूड्स के। तो इससे क्या हुआ है, इससे इन कंपनी का और ज्यादा यहाँ पर बिजनेस होता हुआ नजर आता हुआ दिखाई देता है। एक बार ADF FOODS की वेबसाइट पर आप विजिट करिएगा तो आपको पता चलेगा कि कंपनी एग्जैक्टली करती क्या है। तो देखिए ये सारे के सारे जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, okay, ready to ready to eat, और ये जितने भी कंपनीज हैं, इस जो ब्रांड है इसके नाम से ये कंपनी चलती हुई नजर आती है। तो काफी बेहतरीन यहाँ पर शेयर नजर आता है। बहुत पहले यहाँ पर एक वीडियो बनाई थी, अगेन यहाँ पर अब शेयर अच्छा नजर आता है। तो इससे रिलेटेड यहाँ पर क्या बातें की जा रही है, अब ADF FOODS के रिलेटेड कुछ यहाँ पर जान लेते हैं इसके फंडामेंटल्स। तो यहाँ पर देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, सत्रह सौ चौरासी करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। पी की बात बात करें थर्टी नाइन का इसका पी है, आर ओ सी ट्वेंटी के आसपास का है, ओके। और इंडस्ट्री का पी की बात करें फिफ्टी फाइव इसकी इंडस्ट्री का पी है। तो कहीं ना कहीं सस्ता नजर आता है। आर ओ सी आर ओ ई काफी बेहतरीन है और सबसे मेन बात है कि डेट फ्री शेयर है। तो इसकी तरफ हमें क्या करना है, ध्यान देना है। एज वेल एज यहाँ पर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो शेयर ने एक अच्छे खासे मल्टी बैगर रिटर्न्स दी है और काफी पुरानी कंपनी है, चार्ट पैटर्न भी काफी अच्छा नजर आता है। और इस तरीके की जो गिरावट अभी देखी गई है वो गिरावट यहाँ पर बीच बीच में कभी कभी यहाँ पर आती रहती है, बट ओवरऑल अगर हम देखा जाए लॉन्ग टर्म के मकसद से तो ये शेयर लॉन्ग टर्म के मकसद से भी अच्छा नजर आता है और शॉर्ट टर्म की भी बात करें तो ये शॉर्ट टर्म के नजरिए से भी अच्छा नजर आता है। लगभग पिछले पांच साल में छब्बीस और सत्ताईस परसेंट के सी ए जी आर से ये शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आ रहा है। तो ये सारी चीजें इस पर्टिकुलर कंपनी में एक फेथ प्रोड्यूस करती है कि हाँ यहाँ पर इस शेयर में बने रहना है। सेल्स की बात करें तो देखिए यहाँ पर यहाँ दिसंबर दो हज़ार इक्कीस में हाईएस्ट एवर इन्होंने सेल्स दिखाई थी, ओके, और उसके बाद सेल्स थोड़ी सी कम होती हुई नजर आई, बट वो सेल्स अब दोबारा यहाँ पर पिकअप होती हुई नजर आ रही है। सितंबर में सेल्स की बात करें तो ईयरली बेसिस पे थोड़ी सी कम है, बट क्वार्टरली बेसिस पे वो इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। मार्जिन सेवनटीन परसेंट पे, जहाँ मार्जिन लगातार कम हो गए थे अब सेवनटीन परसेंट पे आ गए हैं, ओके। और यहाँ पर दोबारा बात करें नेट प्रॉफिट की तो कंपनी का फोर्टीन करोड़ रुपीस के आसपास का नेट प्रॉफिट भी आता हुआ दिखाई दिया। तो ये सारी बातें अच्छी नजर आती है। ईयरली बेसिस पे ही बात करें तो ईयरली बेसिस पे कंपनी ने अच्छा खासा यहाँ पर काम किया है। यहाँ पर देख सकते हैं कि चार सौ करोड़ रुपए के आसपास की सेल्स यहाँ पर कंपनी ने यहाँ पर टच कर दी है। प्रॉफिट भी देखिए तो लगभग पचास करोड़ के आसपास का प्रॉफिट भी टच करते हुए नजर आया। रिजर्व्स की बात करें तीन सौ इकसठ करोड़ रुपए के रिजर्व है कंपनी के पास। बोरोइंग की बात करें केवल पंद्रह करोड़ रुपए की यहाँ पर बोरोइंग है जो कि कंपनी कभी भी चुका देगी। वर्किंग प्रोग्रेस में वन करोड़ रुपीस।
52 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें तो लगभग 60 करोड़ रुपए का कंपनी के पास यहाँ पर कैश भी नजर आता है। अब देखिए प्रमोटर्स, प्रमोटर्स ने यहाँ पर हिस्सेदारी दोबारा बढ़ाई है। आप यहाँ पर देख रहे होंगे जब लोगों ने शेयर बेचना शुरू किए तो प्रमोटर्स ने ही वो शेयर यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए। तो यहाँ पर लगातार शेयर्स बढ़ते हुए नजर आए हैं। एफ I की बात करें, एफ I ने यहाँ पर जहाँ पर एफ I केवल और केवल जीरो परसेंट थे, यहाँ पर दोबारा इन्होंने शेयर खरीदे और नौ से दस परसेंट हिस्सेदारी ये रखते हैं। डी I I के पास अच्छी खासी हिस्सेदारी है सात परसेंट। और यहाँ पर देखें डी I I में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अबकास इमर्जिंग अपॉर्चुनिटी और सिक्स सेंस इंडिया अपॉर्चुनिटी, इन्होंने यहाँ पर शेयर ले रखे हैं। एफ I की बात करें, इन्फिनिटी होल्डिंग ने यहाँ पर शेयर ले के रख रखे हैं। पब्लिक की बात करें, पब्लिक से शेयर यहाँ पर कम हो रहे हैं और पब्लिक से जब भी शेयर कम होते हैं तो मैं मुझे वहां पर एक अपॉर्चुनिटी दिखाई देती है। 47% की होल्डिंग है, बट उसमें भी देखेंगे तो यहाँ पर बड़ी बड़ी हिस्सेदारी यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर कंपनी ने कंपनी ने कुछ पर्टिकुलर लोगों ने, आशीष कचौलिया सर की बात करें तो वन परसेंट की होल्डिंग इन्होंने यहाँ पर ले रखी है। तो आपको ये चीजें समझनी होगी कि शेयर काफी बेहतरीन यहाँ पर नजर आता है। तो ADF FOODS एक अच्छा खासा शेयर है। ओके, जितनी पटाई होनी थी इसकी हो गई है। अब यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं, बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इन्वेस्ट फॉर एवर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको अच्छी अच्छी वीडियोस यहाँ पर मिलती रहे और आपको यहाँ पर पता चले कि एग्जैक्टली मार्केट में किस तरीके से काम होता है। इसके अलावा हमने यहाँ पर क्या एक कोर्स लॉन्च किया है जहाँ पर लोग केवल टेक्निकल सिखाते हैं, बट मैं टेक्निकल के साथ में रिसर्च और फंडामेंटल भी सिखाता हूँ, जहाँ पर अगर आप पर्टिकुलर शेयर को एक अच्छे पॉइंट पे यहाँ पर खरीदते हैं तो याद रखिए अच्छा खासा पैसा बनता हुआ नजर आता है। एक, क्योंकि हर एक शेयर एक कुछ स्टेजेस, चार स्टेजेस से गुजरती है, तो मैं आपको बताता हूँ कि चार स्टेजेस होती क्या है इसके। और सबसे सस्ता कोर्स है मार्केट में और सबसे बेस्ट कोर्स है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, contact कर लीजिए, कोर्स की जानकारी ले लीजिए। I will make sure कि आपको ये कोर्स कंप्लीट करने के बाद किसी और की जरूरत यहाँ पर पड़ेगी नहीं। और जो कोर्स एक तारीख से पहले ज्वाइन करेगा उसे एक महीने का जो हमने WhatsApp group क्रिएट किया है उसमें यहाँ पर आपको फ्री एंट्री मिलेगी और उसके बाद फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट और लाइफ टाइम यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा। और कोई और WhatsApp group में ऐड होना चाहता है तो वन थाउजेंड रुपीज उसकी फीस है और कोर्स ज्वाइन करने वालों का एक महीना फ्री और पचास मतलब पाँच सौ रुपए ही पर मंथ उन्हें पे करने होंगे। बाकी सब कुछ अच्छा है, तो यहाँ पर जा सकते हैं। उसमें काफी सारी चीजें डेली चार्ज डाले जाते हैं कि कहाँ पर शेयर अच्छे नजर आते हैं। अब ADF FOODS की बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, तो देखिए ये एक क्या था, इसका एक कंसोलिडेशन पीरियड था, ओके, जो इसने गिरावट के बाद एक कंसोलिडेशन किया। अब शेयर यहाँ पर ब्रेकआउट देता हुआ नजर आ रहा है और ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पर कुछ टाइम तक कंसोलिडेशन हो रहा है। यहाँ पर एक अच्छा खासा एक्युमुलेशन इस पर्टिकुलर पॉइंट पे एक अच्छा खासा एक्युमुलेशन होता हुआ नजर आ रहा है। अगर कोई भी यहाँ पर एंट्री लेता है एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के, ओके, आठ सौ बारह पे शेयर चल रहा है। अगर आप चाहे तो लगभग तीस बीस तीस रुपए का स्टॉप लॉस नीचे लगा के इसे एंट्री कर सकते हैं। अदरवाइज किसी को एंट्री करनी है तो 848, 850 का एक एंट्री पॉइंट बनता है। जैसे इस पर्टिकुलर लेवल से निकलेगा 912 पहला टारगेट है, नौ एक हज़ार का दूसरा टारगेट है और तीसरे टारगेट की बात करूं ग्यारह सौ रुपये के आसपास का है, जो कि मुझे आता हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक राउंडिंग बॉटम मुझे क्रिएट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसकी सपोर्ट भी मैंने आपको बता दिया, स्टॉप लॉस बता दिया, रेजिस्टेंस आपको यहाँ पर क्रिएट करके दिखा दिया, एज वेल एज एक लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न पे इसका एक ब्रेकआउट भी यहाँ पर होता हुआ दिखाई दिया है। तो सब बेसिस पे ये शेयर मुझे क्या नजर आता है, अच्छा नजर आता है। एज वेल एज RSI मुझे यहाँ पर इस शेयर में एंट्री करने के लिए भी मजबूर कर रही है। ऑलरेडी मेरे पास ये शेयर है, तो इस चीज को भी आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। शेयर ने पहले यहाँ पर अच्छे खासे रिटर्न दिए थे, सौ रुपए का शेयर यहाँ पर हजार ग्यारह सौ रुपए में गया था, ग्यारह ग्यारह गुना यहाँ पर शेयर होता हुआ नजर आया था। अब अगर यहाँ पर बात करें एक अच्छी गिरावट के बाद एक अगेन एक अपॉर्चुनिटी बनती हुई नजर आ रही है। तो आप इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड सोच सकते हैं, बट कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, ओके, आप चीज़ों को सीखना है, चीज़ों को सीख के समझना है, उसके बेसिस पे ही आपको एंट्री या एग्जिट यहाँ पर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड ADF FOODS इस पर्टिकुलर कंपनी का नाम है, काफी बेहतरीन फंडामेंटल्स, टेक्निकल सब कुछ अच्छा नजर आता है। वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोर्स की जानकारी के लिए, इनको व्हाट्सएप की जानकारी के लिए, ग्रुप की जानकारी के लिए इस यहाँ पर आप नंबरों को नोट करके रख लीजिए। Thank you so much, God bless.